Hello friends, welcome to my channel movies all rounder. आज मैं एक्सप्लेन करने जा रही हूँ movie Capsized Blood in the Water. ये शार्क सर्वाइवल मूवी है और True Story पे बेस्ड है। जब अक्टूबर 1982 में storm की वजह से बोट पलट जाती है और वहाँ शार्क उन लोगों पे अटैक करने लगती है। एक्चुअली वो लोग अटलांटिक ओशन के उस हिस्से में होते हैं जहाँ हर किस्म की शार्क्स होती हैं और इंसानों का वहाँ जाना किसी खतरे से कम नहीं। मूवी के स्टार्ट में हम समंदर में पांच लोगों को देखते हैं जो लाइफ राफ्ट के सहारे पानी में होते हैं और उनके इर्द गिर्द शार्क्स घूम रही होती हैं। सीन शिफ्ट होता है। दो दिन पहले हम देखते हैं कि फ्रेंड्स का ग्रुप मैरीलैंड पोर्ट पर पहुंचता है और बोट में सामान रख रहे होते हैं। वहां ब्रैड आता है और कश्ती के मालिक जॉन से कहता है कि मैंने आपसे फ़ोन पे बात की थी। जॉन पूछता है कि तुम्हें बोट और रास्ते का कोई एक्सपीरियंस है तो ही साथ चलोगे, तो ब्रैड उसे मना करता है। तो जॉन उसे साथ ले जाने से भी मना कर देता है। तभी जॉन की गर्लफ्रेंड मैग उससे कहती है कि कुछ नहीं होगा, इसे साथ आने दो। वो बोट में आता है और डेब से मिलता है। मार्क बोट में सामान लोड कर रहा होता है और फिर वो अपना सफ़र शुरू करते हैं। डिनर करते हुए मार्क जॉन से बोट दूसरे रास्ते से निकालने को कहता है क्योंकि उसे एक लड़की टेली को पिक करना होता है, लेकिन जॉन उसे मना कर देता है। मार्क गुस्से में आकर वहां से चला जाता है। तो जॉन ब्रैड से कहता है कि तुम्हें उसे ऐसा करने से मना करना था, अब वो पूरे सफ़र में इसी तरह बर्ताव करेगा। ब्रैड बोट पे होता है और वहां आने वाले तूफान के बारे में वो पता नहीं लगा पाता क्योंकि उसे कोई एक्सपीरियंस नहीं होता। वहाँ कोस्ट गार्ड्स को तूफान के आने की खबर मिल जाती है और उन्हें पता चल जाता है कि उस तरफ एक बोट जा रही है। रात होती है, जॉन बाहर आता है तो उन्हें पता चल जाता है कि तूफान आने वाला है। जॉन नीचे जाकर मार्क से कुछ सामान के बारे में पूछता है कि वो सामान कहाँ है, लेकिन मार्क ने ड्रिंक की हुई होती है तो उसे याद ही नहीं आ रहा होता। जॉन उससे कहता है कि होश में रहो, तूफान आने वाला है और तुम नीचे ही रहो, अगर रेडियो से कोई कांटेक्ट हो तो बताना। बहुत तेज़ बारिश शुरू हो जाती है, लहरें ऊंची ऊंची आ रही होती हैं। कोस्ट गार्ड रेडियो पे इन्हें वार्निंग देते हैं कि वहाँ दो तूफान आने वाले हैं, लेकिन मार्क ड्रिंक करने की वजह से सो जाता है और वो इसे सुन नहीं पाता। तूफान उनके काफ़ी करीब आ चुका होता है। बोट हिलने की वजह से सारा सामान इधर उधर गिर रहा होता है तो ब्रैड और मैग सामान उठा रहे होते हैं। जॉन ब्रैड से कहता है कि रेडियो पे कोस्ट गार्ड से कांटेक्ट करने की कोशिश करो। ब्रैड और मैग सामान संभाल रहे होते हैं। तभी ओवर का डोर खुल के मैग की टांग पे आ लगता है, जिस वजह से उसे बहुत ही गहरी चोट लगती है। जॉन मैग को फर्स्ट एड देता है। तभी रेडियो पे कोई कांटेक्ट करता है तो जॉन कोस्ट गार्ड से बात करता है तो वो उन्हें बताते हैं कि रेस्क्यू टीम तीन घंटे के अंदर अंदर वहाँ पहुँच जाएगी, वो अपनी पोजीशन होल्ड रखें। फिर जॉन बाहर आता है और कोस्ट गार्ड की बात को नहीं मानता और मार्क और डेब को नीचे भेज देता है और बोट को चलाने लगता है। तभी सामने से बहुत ही ऊंची लहर आती है और उनकी बोट पलट जाती है।
सारा सामान पानी में बह जाता है। वो लोग किसी तरह अपनी जान बचा के एक लाइफ राफ्ट को पकड़े होते हैं। कोस्ट गार्ड्स कंटिन्यूसली उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहे होते हैं, लेकिन इसका अब कोई फायदा नहीं था क्योंकि बोट के साथ रेडियो भी डूब चुका होता है। जॉन उनसे कहता है कि रेस्क्यू टीम आ रही होगी, लेकिन उन्हें लाइफ राफ्ट से लगकर तैरते हुए छह घंटे हो चुके होते हैं, लेकिन उन तक कोई रेस्क्यू टीम नहीं पहुंचती। मैक की टांग से खून निकल रहा होता है। तभी मार्क को, फिर ब्रैड को पाँव के पास कोई चीज़ महसूस होती है और फिर मैक को, तो वो नीचे मुंह करके देखती है तो वहाँ बहुत सारी sharks होती हैं। एक्चुअली वो लोग अटलांटिक ओशन के उस हिस्से में होते हैं जहाँ हर किस्म की sharks होती हैं और इंसानों के वहाँ जाने किसी खतरे से कम नहीं। वो सब बहुत ही डर जाते हैं, जिस वजह से बोट पलट जाती है। तो मार्क शार्क से बचने के लिए उल्टी बोट पे चढ़ जाता है, तो सब उस पर चिल्लाने लगते हैं, उसे नीचे उतारते हैं और बोट को सीधा करके एक एक करके उसके ऊपर चढ़ जाते हैं। लेकिन शार्क कंटिन्यूसली उनकी बोट पे अटैक कर रही होती है, जिस वजह से जॉन पानी में गिर जाता है। शार्क के अटैक करने से पहले वो उसे ऊपर खींच लेते हैं। फिर जॉन उन्हें मूवमेंट करने और चिल्लाने से मना करता है ताकि शार्क उनकी तरफ अट्रैक्ट ना हो। कुछ देर बाद शार्क उनकी बोट पर अटैक करना बंद कर देती है। वहाँ रेस्क्यू टीम उन्हें ढूंढ रही होती है। उन्हें पानी में चौदह घंटे हो चुके होते हैं। जॉन उन्हें तसल्ली दे रहा होता है और कहता है कि यहाँ आसपास कोई तो आइलैंड होगा या रेस्क्यू टीम कुछ ही देर में आ रही होगी। उन्हें अब वहाँ थर्टी वन आवर्स हो चुके होते हैं। चोट की वजह से मैक की तबीयत बहुत ख़राब हो रही होती है और उसकी टांग भी नीली पड़ रही होती है। तो जॉन उसकी टांग पे टाइट से बेल्ट बांधने लगता है ताकि उसका असर बॉडी पे ना हो। दर्द से मैक चिल्लाने लगती है तो मार्क को गुस्सा आने लगता है कि शार्क उसकी आवाज़ सुनकर वापस ना आ जाए, तो वो बेल्ट लेकर पानी में दूर फेंक देता है। तो जॉन को गुस्सा आने लगता है और वो मार्क के सर पानी में डालने लगता है। उनकी उस मूवमेंट से शार्क उनके पास आने लगती है। तभी ब्रैड जॉन और मार्क को लड़ने से रोकता है। नेक्स्ट डे जॉन को अपने सामने एक आइलैंड नजर आता है, तो वो जंप करके उस आइलैंड की तरफ जाने लगता है ताकि वहां पहुंचकर लोगों की मदद ली जा सके। वो तैरता हुआ आइलैंड की तरफ जा ही रहा होता है, तभी उसके फ्रेंड्स उसे आवाज़ देते हैं। वो उन्हें कहता है कि वहाँ आइलैंड है, तो वो लोग कहते हैं कि वहाँ कोई आइलैंड नहीं है। जॉन मुड़कर देखता है तो वहाँ कोई आइलैंड नहीं होता, उसे हेलुसिनेशन हो रहा होता है। वो वापस बोट की तरफ जाने लगता है, लेकिन उसके पहुँचने से पहले ही वहाँ शार्क आ जाती है और उसे मारकर खा जाती है। वो सब बहुत डर जाते हैं और रोने लगते हैं क्योंकि उनके आंखों के सामने शार्क ने जॉन को मार दिया और वो कुछ भी नहीं कर पाए। वहाँ उन्हें ढाई दिन हो चुके थे, लेकिन अभी तक उन तक कोई मदद नहीं पहुँच पाई। उनके पास ना तो कुछ खाने को होता है और ना ही पीने के लिए पानी। वो नहीं जानते थे कि वो यहाँ से जिंदा बचकर निकल पाएंगे भी या नहीं। मार्क समंदर का पानी पीने लगता है। ब्रैड और डेब उसे मना भी करते हैं, लेकिन वो उनकी एक नहीं सुनता। उसके बाद मार्क पागल होने लगता है, तो मैग उनसे पूछती है कि इसे क्या हुआ है, तो डेब बताती है कि समंदर का पानी पीने से इंसान साइको हो जाता है।
मार्क अपने हाथ फैलाकर बोट के किनारे लेट जाता है, तभी शार्क आकर उसे पानी में खींच लेती है। मार्क भी शार्क का शिकार हो जाता है। अब मैक की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही होती है। वो कहती है कि जॉन बहुत ही अच्छा लड़का था, अगर वो ज़िंदा होता तो हम यहाँ से जाकर शादी कर लेते। अब सुबह हो चुकी होती है और मैक की डेथ हो चुकी होती है। ब्रैड और डेब मैक की बॉडी पानी में फेंक देते हैं। कोस्ट गार्ड्स को भी अभी तक उनके बारे में कुछ पता ना चल सका। उन्हें समंदर में 109 घंटे गुजर चुके थे। डेब ब्रैड से कहती है कि काफ़ी देर से कोई शार्क नज़र नहीं आई, हमें बोट से खून को साफ करना होगा। फिर वो दोनों बोट पलट देते हैं और सीधा कर देते हैं। डेब बोट में बैठ जाती है, लेकिन ब्रैड पानी में ही होता है। उसकी तबीयत ख़राब हो रही होती है। तभी वहाँ शार्क आने लगती है। डेब ब्रैड को आवाज़ देती है कि शार्क आ रही है और फिर उसे ऊपर खींच लेती है। आज भी इन तक कोई मदद नहीं पहुँच पाती। अगले दिन वो दोनों बिल्कुल निढाल होकर बोट में लेटे होते हैं। तभी उन्हें कुछ आवाज़ आती है और वहाँ शिप आ रही होती है, तो वो उठकर चिल्लाने लगते हैं ताकि शिप के लोग उन्हें देख लें और लकीली शिप के लोग उन्हें देख लेते हैं और शिप रुकवा कर उन्हें रस्सी के साथ एक बंधी हुई ट्यूब फेंकते हैं। ब्रैड स्विम करके ट्यूब तक पहुंचता है, लेकिन जब वो पीछे मुड़कर देखता है तो डेब पीछे होती है और वो स्विम भी नहीं कर पा रही होती। तभी शार्क उसके पास आने लगती है तो ब्रैड डेब को बचाने वापस वहां जाता है और उसे बचाता है और फिर उन्हें रेस्क्यू कर लिया जाता है। एंड में हमें रियल डेब और ब्रैड की रेस्क्यू करते हुए पिक भी दिखाते हैं जो शिप कैप्टन ने क्लिक की थी। ब्रैड और डेब को आठ दिन हॉस्पिटलाइज किया गया था क्योंकि उनकी कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब थी। डेब ने अपनी सर्वाइवल स्टोरी पे तीन बुक्स लिखी। उसकी 2012 में डेथ हो गई। ब्रैड को इस ट्रॉमा से निकलने में कई साल लगे। इन 2019 ब्रैड अपनी वाइफ और दो बच्चों के साथ केप कोड में रहता है और वो बोट का कैप्टन भी है और अपने दोस्तों की याद में आज भी वही ट्रैशमैन के रूट पे बोट चलाता है। और इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है।